गुड इवनिंग बच्चों, Sansarpur में आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग प्रश्नावली 14.4 के सारे के सारे क्वेश्चन साल्व करने वाले हैं, ठीक है। और इस क्लास में आज हम लोग ग्राफ से संबंधित पढ़ेंगे, ठीक है। और देखिए इसमें क्या कहा गया है कि निम्नलिखित बंटन किसी फैक्ट्री के 50 श्रमिकों की दैनिक आय दर्शाता है। तो ये हो गए, हो जाएगी दैनिक आय, ठीक है, कि 100 से 200 कितने लोग कमाते हैं, कितने श्रमिक हैं, 12 हैं। 120 से 140 14 हैं, 140 से 160 8 लोग हैं, और 160 से 180 6, और 180 से 210 श्रमिक कमाते हैं, ठीक है। और कहा गया कि उपर्युक्त बंटन को एक कम प्रकार के संचयी बारंबारता बंटन में बदलिए, उसका तोरण खींचिए, मतलब ग्राफ खींचना है, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन है, बेहतरीन है। तो देखिए हमें इसे सबसे पहले करना क्या है कि कम प्रकार के पहले हम क्या निकाल लेंगे, दैनिक आय का ग्राफ बना लेंगे, वर्ग बना लेंगे, ठीक है। तो चलिए यहां से हम दूसरा एक ग्राफ बना लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगी दैनिक आय, दैनिक आय, ठीक है, वो भी किसमें है, रुपए में है, रुपए में। तो वो भी कम प्रकार का बनाना है। कहने का मतलब है कि 100 से 120 है, तो इस वाले को हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग कहते हैं निम्न सीमा, निम्न सीमा, ठीक है। और इसे हम लोग क्या बोलते हैं, उच्च सीमा बोलते हैं, उच्च सीमा, ठीक है। तो हम लोग जो कम प्रकार का तोरण बनाते हैं उसे हम लेते हैं कौन सा, उच्च सीमा से। क्यों? क्योंकि 100 से 120 मतलब 120 से कम वाले, 120 से कम वाले कितने श्रमिक हैं ये बताना, ऐसे लिखना है। कैसे लिखेंगे, 120 से कम, तो यहां पर लिखेंगे 120 से कम, ठीक है। उसके बाद 120 से 140 है, तो यहां पर लिखेंगे 140 से कम। उसके बाद 160 से कम, 160 से कम, फिर 180 से कम, 180 से कम, फिर उसके बाद हो जाएगा 180 से 200 है तो 200 से कम, ठीक है, 200 से कम, ऐसे करना है। अब इसमें आ जाएगी संचयी बारंबारता। क्या आएगी? संचयी बारंबारता। अब संचयी बारंबारता आप निकालना अच्छे से जानते हैं, बस आपको इतना ध्यान देना है कि अगर ये कम प्रकार का है, कहने का है, कहा गया कि कम प्रकार के त्वरण ज्ञात करना है, कम प्रकार के संचयी बारंबारता का बंटन ज्ञात करना है, ठीक है, बदलना है, तो हमें करना क्या है कि इन्हें ऊपर से शुरुआत करेंगे, मतलब कि जोड़ना ऊपर शुरुआत करेंगे, और अगर कहेगा अधिक प्रकार के तो वही प्रक्रिया हमें नीचे से करनी होगी, ठीक है। चलिए करते हैं फिर समझते हैं। तो इसको वैसे का वैसा हम लोग रख दिया करते हैं, ठीक है। उसके बाद करते क्या है कि आप खुद ही देख सकते हैं कि यहाँ पर कहा गया 140 से कम कमाने वाले श्रमिकों की संख्या कितनी है, तो 140 से जो कम कमाएंगे वो 120 से भी तो कम कमा रहे हैं। कहने का मतलब है कि 140 के अंतर्गत 100 से 120 तक रुपए कमाने वाले श्रमिकों की संख्या भी तो आ रही है। तो कितने हो गए? 120 हो गए 12 के, 120 से जो कम कमा रहे हैं, और 140 से जो कम कमा रहे हैं वो 14 हैं, तो कुल कितने हो गए? 12 और 14 जोड़ देंगे तो ये आ जाएगा 4 2 6 1 और 1 हो जाएगा 2। 160 से कम, तो 160 से कम कितने हैं? 12, 14 और 8, कितने हो गए? 12 8 20, 20 10 30 4 34, कितने हो गए? 34 हो गए। अब उसके बाद क्या करना है, 180 से कम कितने कमा रहे हैं, तो 34 अभी तक जोड़ चुके हैं, 6 इसमें और जोड़ देना है तो हो जाएंगे 40। और 120 से कम कितने कमा रहे हैं, तो वो 10 हैं और बाकी सारे ये हो गए, तो हो जाएंगे कितने? 50, ठीक है। और उसके बाद हमें करना क्या है कि ये कुल श्रमिकों की जो संख्या है वो देखिए कितनी आएगी, 50 तो पहले से ऑलरेडी दी हुई है, आप जोड़ेंगे तब भी 50 आएगी, ठीक है। और यहाँ पर हमने देखिए जो जोड़ा गया है, जो संचयी बारंबारता निकालते हैं, ये नंबर ही होता है, ठीक है। तो नंबर इसमें भी कहने का मतलब है कितना आया, 50 ही आएगा, ठीक है। और अब हमें क्या करना होगा, अब सिंपल सा काम ये करना है कि हमें इसका क्या कर लेना है, ग्राफ बना लेना है। तो ग्राफ कैसा बनेगा, आपको पेपर में ग्राफ पेपर जरूर मिलेगा, ठीक है। तो चलिए इसे हम लोग बोलते हैं वाई अक्ष और इसे हम लोग बोलते हैं एक्स अक्ष, ठीक है। अब वाई अक्ष कौन बनता है, एक्स अक्ष कौन बनता है, वो समझने की बात है। तो जो संचयी बारंबारता है ये हमारी बनता है वाई अक्ष, ठीक है, और ये जो दैनिक आय है ये बनता है हमारा एक्स अक्ष। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे, शुरुआत कहाँ से है, 120 से है, तो जीरो से शुरुआत ना होकर कितने से है, 120 से। तो ग्राफ को थोड़ा हम लोग ब्रेक कर देंगे, ठीक है, उसके बाद आगे लिखेंगे। तो कितना है 120, उसके बाद हो जाएगा 140, 140, फिर होगा 160, 180, 160, 180 और ये हो जाएगा 200, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा दैनिक आय, यहाँ पर लिख सकते हैं दैनिक, सॉरी दैनिक आय, दैनिक आय, ठीक है, ये दैनिक आय है। और यहाँ पर देखिए अधिकतम कितना है, 50 है, यानी कि इसके बीच में हम 10-10 का गैप लेकर चल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा 10, 20, ये हो जाएगा 30, 40 और ये हो जाएगा 50, ठीक है। यहाँ पर आप लिखना चाहते लिख सकते हैं संचयी बारंबारता। अब हमें क्या करना है, सिंपल सा कि इसका 120 और इसका कितना 12, हमें इस ग्राफ में देखना है कहाँ पर मिलेगा। तो एक्स, एक्स अक्ष की तरफ 120 और वाई अक्ष की तरफ 12, कितना 12 देखना है। तो ये हो जाएगा 10, 10 से 2 अंक ऊपर यहां पर कहीं पर मिलेगा, ठीक है, ऐसा कर देंगे। एक काम आपको और करना है, पैमाना जरूर लिखना है। क्या करना है, पैमाना, पैमाना जरूर लिखना है। तो यहां पर लिखेंगे एक्स अक्ष पर, एक्स अक्ष पर इन सभी के बीच में कितने का गैप है, इन सभी के बीच में देखिए 20-20 का गैप है। तो यहां पर लिख सकते हैं कि 1 सेंटीमीटर बराबर 20 रुपए, ठीक है, 20 रुपए। और वाई अक्ष पर, वाई अक्ष पर यहां पर क्या है, 10-10 का गैप है, तो लिखेंगे 1 सेंटीमीटर बराबर, ये है क्या, संचयी बारंबारता मतलब श्रमिकों की संख्या है, तो लिख सकते हैं श्रमिकों की संख्या, श्रमिकों की संख्या, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। तो एक तो हमारा मिल चुका, ठीक है। उसके बाद 140 और 26 देखना है, तो इधर यहाँ पर 20 मिल रहा है, तो ये आधा 25 मिलेगा। थोड़ा सा ऊपर देखेंगे तो इधर से यहाँ पर, इधर से 140, एक्स अक्ष की तरफ से 140 होगा, वाई की तरफ से कितना होगा, 26 होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मिलेगा। और उसके बाद 160 और 34, तो इधर से हो जाएगा 160 और इधर से होगा 34, तो 30 के थोड़ा सा ऊपर चार लाइन ऊपर यहाँ पर, यानी लगभग यहाँ पर जाएगा, ठीक है। और उसके बाद 180 से 40, यानी कि 40 के बिल्कुल सीध में, और इधर से 180 ये होगा, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है 50, 200 से, तो 50 हमको मिलेगा यहाँ पर। इसको चलिए कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर हम बना देते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये। अब आपको करना क्या है, सिंपल सा कि पटरी की सहायता से इन्हें हम आपस में सीधी रेखा में मिलाते जाएंगे, ठीक है। ऐसा आपको करना है, बस। ये रहा आपका क्या, तोरण, ठीक है। आप ग्राफ भी बोल सकते हैं। तो आपका जो क्वेश्चन है पूरी तरह से कंप्लीट हुआ है। अगर इसमें क्वेश्चन में ये पूछ देता कि ग्राफ देखकर बताइए माध्यक कितना है या माध्यिका कितनी है, तो सिंपल सा तरीका आपको ये करना है कि एन बाई टू करना है, यानी 50 का आधा करेंगे तो कितना आ जाएगा, 25 आएगा, ठीक है। अब 25 को आपको इधर से देखना है कि यहाँ पर आपका 25 मिलेगा बीचों बीच में, और इधर से लाइन खींचते हुए चले जाना है, ठीक है। और जहां पर बिल्कुल सीधी लाइन खींचना है, जहां पर ये आपका मिल जाए वहां से आपको ग्राफ वह एक्स अक्ष में मिला देना है, ठीक है। तो ये वाला जो भी बिंदु होगा वो आपका क्या होगा, माध्यक होगा। इस बिंदु पर जो भी पॉइंट मिलेगा वो आपका माध्यक होगा, ठीक है। यहाँ पर हम लिख देते हैं माध्यक, माध्यक या माध्यिका बोल सकते हैं, ठीक है। तो अगर लिखना चाहें तो यहाँ पर 100, अगर लिखना चाहें कि माध्यक बराबर कितना है तो एक सौ चालीस दशमलव दो लगभग आ रहा होगा, ठीक है, लगभग। आप ग्राफ पेपर में जब बनाएंगे बिल्कुल एग्जैक्ट आपको मिलेगा फिर, ठीक है। तो ऐसे आपको करना है कि कम प्रकार के तोरण बनाए जाते हैं, ठीक है। अधिक प्रकार के भी तोरण हम लोग सीखेंगे और एक ऐसा क्वेश्चन मिलेगा जिसमें कम प्रकार का भी तोरण और अधिक प्रकार का भी तोरण, दोनों प्रकार के तोरण उसमें पूछे जाएंगे, ठीक है। और उसमें भी देखिए यहाँ पर जब आपको सिंगल केवल एक मिला है कि कम प्रकार के संचयी बारंबारता बंटन में बदलना है, तो हमने माध्यक निकाला किसी का, उसके बाद अधिक प्रकार वाले में सीखेंगे, ठीक है। और फिर उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर चार है, जो अन्य महत्वपूर्ण क्वेश्चन दिया गया है, उसमें हम लोग कम प्रकार का और अधिक प्रकार के बदलने वाले बंटन में सीखेंगे कि कैसे हम लोग माध्यक या माध्यिका निकालते हैं, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो देखिए बच्चों, इसमें कहा गया किसी कक्षा के पैंतीस विद्यार्थियों की मेडिकल जांच के समय उनके भार निम्नलिखित रूप में रिकॉर्ड किए गए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अच्छी बात ये कह, कह दी गई है कि कम प्रकार का तोरण खींचना है केवल और कम प्रकार का वर्ग अंतराल पहले से दे दिया है। ये अच्छी बात है कि कहा गया कि अड़तीस से जो कम है उनका किलो भार जीरो है, चालीस से जो कम है वो तीन है, बयालीस से कम किलोग्राम जिनका भार है वो पाँच है, चवालीस से कम नौ, इस प्रकार करते हुए बावन से कम पैंतीस है। टोटल बावन से जो कम है वो सब कितने हैं, पैंतीस हैं। यानी एन की वैल्यू यहां से हमें क्या पता चली कि पैंतीस है, ठीक है। और हमें अब केवल क्या करना है कि तोरण खींचना है कम प्रकार का, ठीक है। चलिए खींच देते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा कौन सा संचयी बारंबारता, इसको हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। मतलब एक प्रकार से विद्यार्थियों की संख्या यहाँ पर लिख सकते हैं। क्या लिखेंगे, विद्यार्थियों की संख्या, ये हो जाएगा ऊपर की ओर, ठीक है, क्योंकि ये हमारा बनता है एक्स अक्ष और ये बन जाता है वाई अक्ष, ठीक है। तो वाई अक्ष देखिए कहाँ शुरुआत हुई, अड़तीस से जीरो से शुरुआत ना होके अड़तीस से शुरुआत हुई, तो थोड़ा सा इसे हम क्या कर देंगे, ब्रेक कर देंगे। उसके बाद यहाँ शुरू करते हैं, कितना है अड़तीस, अड़तीस के बाद चालीस, बयालीस, चवालीस, छियालीस हो जाएगा, अड़तालीस, पचास, ये हो जाएगा बावन। इसको हम लोग बोलते हैं एक्स अक्ष, ठीक है, और इसे हम लोग बोलते हैं वाई अक्ष। पैमाना लिख लेंगे, ठीक है, थोड़ा इस बार दूर लिखते हैं, पैमाना। तो पैमाना वाई अक्ष के लिए कितना होगा, वाई अक्ष, वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर, देखिए कितने कितने गैप है, दो दो गैप का है, और वो क्या है, किलो भार में है, तो लिखेंगे दो किलोग्राम, ठीक है। वाई अक्ष के लिए लिखेंगे, पहले हम संख्या लिख लेते हैं, तो शुरुआत इसकी जीरो से ही हो गई, ठीक है। जीरो तीन पाँच कहाँ तक है, पैंतीस तक, तो हम पाँच पाँच के गैप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, ये हो जाएगा पैंतीस, ठीक है। तो यहाँ पर वाई अक्ष के पर कह देंगे, वाई अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर कितने कितने का अंतराल है, पाँच पाँच का अंतराल है, तो लिखेंगे पाँच विद्यार्थियों की संख्या, पाँच विद्यार्थियों की संख्या ये होगी, ठीक है। तो चलिए अब ढूंढते हैं कि हमें कहाँ मिलेंगे। तो एक्स अक्ष की तरफ से अड़तीस और वाई अक्ष की तरफ से जीरो, यानी यहीं पर हमको मिल जाएगा, तो इसको हम गोला बना देंगे। उसके बाद चालीस और तीन, इधर से चालीस हो जाएगा, तो ये देखिए पाँच है, ये हो जाएगा एक दो तीन, नहीं लगभग यहाँ पर ये हो जाएगा। उसके बाद बयालीस से कम, तो ये बयालीस से कम हो जाएगा, और इधर पाँच है, तो ये आ जाएगा लगभग इधर से यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद चवालीस वाले में नौ, तो यहाँ पर एक पॉइंट नीचे ये हो जाएगा यहाँ पर इस जगह पर, ठीक है। और छियालीस चौदह, यानी एक्स अक्ष से छियालीस, वाई अक्ष की तरफ चौदह, तो पंद्रह से थोड़ा सा एक नीचे यानी यहाँ पर ये होगा। उसके बाद अड़तालीस और अट्ठाईस, तो इधर से अड़तालीस हो जाएगा और यहाँ से अड़तालीस लगभग इधर, हाँ ठीक राइट है, इस जगह पर, ठीक है। उसके बाद पचास और बत्तीस मिल जाएगा, तो इधर से पचास हो जाएगा और इधर से बत्तीस, यानी कि ये हो जाएगा तीस, एक दो ऊपर, यानी कि यहाँ पर इस जगह पर। और उसके बाद बावन पैंतीस, यानी इधर से बावन हो जाएगा, इधर से पैंतीस हो जाएगा, यानी लगभग ये जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये आपको बाहर बना लेना है और हर हर ग्राफ में आपको ये पैमाना जरूर बनाना है, ठीक है। तो चलिए इसे हम क्या करेंगे, मिला देंगे। तो इसको मिलाएंगे ऐसे, आपको स्केल की सहायता से मिलाना है, ठीक है। आपको पटरी की सहायता से बिल्कुल सीधा इसको मिला देना है। बस ये बन गया आपका कम प्रकार का तोरण। और इसमें कहा गया इसके बाद माध्यिका भार ज्ञात कीजिए। अच्छी बात है कि इस बार इसमें माध्यिका भार पूछ लिया। तो माध्यिका भार निकालने का आपको सिंपल सा तरीका बताया था कि करना क्या है, एन बाई टू करना है। एन दिया गया पैंतीस, तो पैंतीस का अगर हम लोग आधा करेंगे तो आएगा सत्रह दशमलव पाँच। और यहाँ पर हो जाता देखिए पंद्रह, दो अंक ऊपर। यहाँ से अगर आप लोग इसे खींचना शुरू करेंगे, सीधा सीधा लाइन खींचेंगे स्केल की सहायता से, ये सीधे ऐसे जाता जाएगा, ठीक है। और जहाँ पर मिल जाता है उसको नीचे मिला दीजिए ऐसे, तो यानी कि लगभग यहाँ पर जा रहा है, यानी छियालीस दशमलव पाँच माध्यिका इसकी आ सकती है, ठीक है। तो लिखेंगे माध्यिका भार बराबर, क्या लिखेंगे, माध्यिका भार छियालीस दशमलव पाँच, ये हो जाएगा आपका माध्यिका भार, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं थी। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए बच्चों, इस क्वेश्चन में अधिक से प्रकार का तोरण कहा गया है खींचने के लिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर लिखा गया है कि निम्नलिखित सारणी किसी गांव के सौ फार्मों में हुआ प्रति हेक्टेयर गेहूं का उत्पादन दर्शाते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो उत्पादन है किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में है, पचास से पचपन तक में दो फार्मों की संख्या है, पचपन से साठ आठ और साठ से पैंसठ बारह, पैंसठ से सत्तर चौबीस, सत्तर से पचहत्तर अड़तीस और पचहत्तर से अस्सी सोलह है, ठीक है। तो कहा गया इस बंटन को से अधिक प्रकार के बंटन में बदलिए और फिर उसका तोरण खींचिए। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, से अधिक प्रकार के बंटन में बदलेंगे इसको, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, एक अलग से ग्राफ खींच लेते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा एक और ये दो, उसके बाद हमें यहाँ पर लिख देना है उत्पादन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, प्रति हेक्टेयर, ठीक है। और यहाँ पर होगी संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता। तो देखिए इसमें कहा गया से अधिक, तो अभी तक हम लोग उच्चतम सीमा लेते थे, अब निम्न सीमा लेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर 50 से 55 कहा गया तो 50 से अधिक है, यहाँ 55 से अधिक है, 60 से अधिक है, 65 से अधिक है, 70 से अधिक है और 75 से अधिक, ठीक है। तो इसको हम लोग लिखेंगे क्या, इसे हम लिखेंगे 50 से अधिक लिख सकते हैं या बराबर लिख सकते हैं या लिख सकते हैं 50 या उससे अधिक, ठीक है। तो लिखेंगे 50 या उससे अधिक, उससे अधिक, ये हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि 50 के बराबर भी है और उससे अधिक भी है। इसी तरह इसको भी 55 या उससे अधिक, उससे अधिक, और उसके बाद 60 या उससे अधिक, उससे अधिक, 65 या उससे अधिक, इसी प्रकार हो जाएगा 70 या उससे अधिक, 70 या उससे अधिक, और ये हो जाएगा 75 या उससे अधिक, उससे अधिक, ठीक है। अब बारी आती है संचयी बारंबारता की, तो इसमें कहा गया से अधिक, तो से अधिक वाले का सिस्टम थोड़ा सा अलग चलता है। इससे पहले वाले में हमने ऊपर से जोड़ना शुरू किया था और इस वाले क्वेश्चन में नीचे से जोड़ना शुरू करेंगे, ठीक है। तो देखिए क्यों, क्योंकि ये हो जाएगा पहला 16 हो जाएगा, आप समझ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है 75 या उससे अधिक, तो 75 से अधिक कौन है, देखिए यहाँ से लगाकर 75 या उससे अधिक, तो 50 से लगा के 75 तक इसी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम नीचे से जोड़ना शुरू करते हैं, तो ये 16 हो जाएगा, 16 में 38 जोड़ेंगे तो 54 आ जाएगा, और चौवन में चौबीस जोड़ेंगे तो अठहत्तर आ जाएगा, और अठहत्तर में बारह जोड़ेंगे तो नब्बे आएगा, नब्बे में आठ जोड़ेंगे तो अट्ठानवे आएगा, और अट्ठानवे में दो जोड़ेंगे तो सौ आएगा। यानी कहने का मतलब है कि यहाँ से हमें n की वैल्यू कितनी प्राप्त होगी, सौ प्राप्त होगी। अब हमें क्या करना है, से अधिक प्रकार का हमने बंटन तो बना लिया, ठीक है, अब तोरण खींच देना है। तो तोरण खींचना बहुत ही आसान है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा वाई अक्ष और ये होगा एक्स अक्ष, ठीक है। और वाई अक्ष में हम लोग क्या लिखते हैं, संचयी बारंबारता, और एक्स अक्ष में हम लोग क्या लिखते हैं, जो हमें ये दिया गया होता से अधिक से कम का। कहाँ तक है, पचहत्तर तक है, पचास से शुरुआत होती है, जीरो से शुरुआत ना होके पचास से होती है। तो ग्राफ को थोड़ा ब्रेक कर देंगे, ठीक है, यहाँ से शुरुआत करेंगे तो पचास, उसके बाद पचपन, साठ, पैंसठ, सत्तर और उसके बाद है लास्ट में पचहत्तर, ठीक है। पैमाना हम लोग लिख देंगे, पैमाना, पैमाना हर आपको ग्राफ में लिखना है, ठीक है। तो देखिए ये है एक्स अक्ष पर, तो इसको लिखेंगे एक्स अक्ष पर। तो एक्स अक्ष पर एक सेंटीमीटर बराबर क्या है, कितने कितने गैप है, पाँच का गैप है, और ये है क्या, उत्पादन, वो भी किलोग्राम प्रति हेक्टेयर में, ठीक है। तो लिखेंगे पाँच किलोग्राम प्रति हेक्टेयर, ठीक है। और अब हम वाई अक्ष को लिख लेते हैं, तो अधिकतम कहाँ तक है, सौ तक है। तो इसमें हम लोग कितने कितने गैप ले सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसमें हम लोग ले सकते हैं पंद्रह पंद्रह गैप ले सकते हैं, या तो बीस बीस का हम लोग गैप ले लेते हैं, ठीक है। कितने का, बीस का, तो बीस, चालीस, साठ, अस्सी और ये हो जाएगा सौ, ठीक है। तो चलिए ढूंढते हैं ये हमको कहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। तो इससे अधिक वाला है, तो देखिए एक्स अक्ष में पचास और वाई अक्ष में कितना होगा, सौ। अब ये हमको कहाँ पर मिलेगा, तो इधर से पचास होना चाहिए और इधर से सौ, यानी यहाँ पर, यहाँ पर ये हो जाएगा। उसके बाद पचपन अट्ठानवे, तो इधर से पचपन, इधर से दो नीचे, यानी कि लगभग यहाँ पर आएगा, ठीक है। और उसके बाद साठ नब्बे, तो इधर से साठ हो जाएगा, ये अस्सी हो जाता है, बीचों बीच में नब्बे हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर।
और उसके बाद हो जाएगा पैंसठ से अठहत्तर, पैंसठ और अठहत्तर, ठीक है। तो इधर से पैंसठ, ये साठ हो जाता है, ये सत्तर हो जाएगा बीचों बीच, यानी यहाँ पर लगभग आएगा, यानी कि यहाँ पर ये हो जाएगा। उसके बाद सत्तर और चौवन, तो इधर से सत्तर हो जाएगा, इधर से चौवन, तो देखिए ये चालीस है, यहाँ पर पचास आएगा, बीच में थोड़ा चार अंक आगे ऊपर साइड में, यानी कि यहाँ पर ये हो जाएगा। उसके बाद पचहत्तर और सोलह, ये हो जाएगा पचहत्तर, ये बीस है, बीस से चार नीचे आ जाइएगा, ठीक है, सॉरी ये पाँच हो गया। चलिए यहाँ पर इसके सीध में यानी यहाँ पर ये हो जाएगा। बस इसको आप स्केल की सहायता से इसे क्या करेंगे, मिला देंगे, और यही हो जाएगा आपका अधिक प्रकार का क्या तोरण। सिंपल सा था। अगर इसमें पूछ लेता माध्यक क्या है तो आप क्या करते, तो ये हमें n दिया गया है तो n by two करते, यानी कि पचास आ जाता, ठीक है, सौ का आधा पचास आ जाएगा। और आप यहाँ से पचास है बीचों बीच में, इसको आप ऐसे मिलाते, जहाँ पर इस ग्राफ को क्या करता, टच करता, वहीं से आप इसको नीचे साइड मिला देते, ठीक है। ये यानी लगभग में कितना आएगा, सत्तर और पचहत्तर के बीच में है, यानी कि ये आ जाता वही, यहाँ पर लिखेंगे माध्यक बराबर माध्यक, यानी ये आता तिहत्तर दशमलव सीधे सीधे सत्तर दशमलव फाइव, ठीक है, कितना तिहत्तर पर नहीं पहुंच रहा, वैसे पहुंच तो रहा तिहत्तर, तो इसको हम वैसे लिख तो सकते हैं क्योंकि सत्तर पचहत्तर के बीच में है, हाँ लिख सकते हैं तिहत्तर लगभग में बोल सकते हैं, ठीक है, लगभग, क्योंकि कुछ ना कुछ पॉइंट इसमें जरूर आएगा, आपको अलग से दिमाग नहीं लगाना है। अगर ये क्वेश्चन में कह देता है कि हमें माध्यक ज्ञात करना है तो ही माध्यक ज्ञात करना, बाकी आपके जानकारी के लिए हमने अपने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर चार बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, क्योंकि उसमें कहा गया है कि अधिक प्रकार और कम प्रकार दोनों प्रकार का हमें बारह हमें क्या करना, सारणी बनाना है और दोनों के दोनों हमें तोरण भी खींचने हैं, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार देखिए बच्चों, इसमें कहा गया है कि निम्न प्रेक्षण एक समूह में व्यक्तियों की ऊंचाइयां प्रदर्शित करता है, ठीक है। और कहा गया कि इस बारंबारता बंटन के लिए दोनों प्रकार के संचयी बारंबारता वक्र खींचिए तथा माध्यिका का मान भी ज्ञात कीजिए। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा कि देखिए यहाँ पर दो प्रकार के कहा, दो प्रकार के मतलब एक कम से और एक अधिक अधिक से हमें क्या करना है, बंटन में परिवर्तित करना है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उसका वक्र खींचेंगे और माध्यिका निकालेंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन अभी तक जितने भी हमने क्वेश्चन किया है उसका रिवीजन करवाता है एक प्रकार से, यानी कम प्रकार का भी और अधिक प्रकार का भी हमें क्या करना है, बंटन खींच बनाना है। ठीक है, तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए हमें दो, हमें क्या करना होगा, वर्ग बनाना होगा। ठीक है, ये हो जाएगा हमारा कम प्रकार का। ठीक है, ये हो जाएगा कौन सा, कम प्रकार का। यहां पर लिखेंगे ऊंचाइयां, ऊंचाइयां, ठीक है, किसमें, सेंटीमीटर में। और ये हो जाएगी संचयी बारंबारता, क्या हो जाएगी, संचयी बारंबारता। चलिए शुरू करते हैं। इसमें हम कौन सा लिख रहे हैं, से कम वाला। ठीक है, से कम वाला। तो से कम के लिए हमें कौन सी सीमा लेनी पड़ती है, निम्नतम सीमा। ठीक है, क्योंकि 143 से कम कहेंगे, 146 से कम कहेंगे, इस तरह सारे के सारे लिख देना। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे 143 से कम। इसी प्रकार लिखेंगे 146 से कम, 146 से कम, एक सौ उनचास से कम, एक सौ बावन से कम और एक सौ पचपन से कम, एक सौ अट्ठावन से कम, एक सौ इकसठ से कम, एक सौ चौंसठ से कम, एक सौ सड़सठ से कम, एक सौ सत्तर से कम और एक सौ तिहत्तर से कम। ठीक है, ये आप लिख लीजिएगा। अब संचयी बारंबारता निकालना आपको पता है, पहली बारंबारता वैसी की वैसी हम लोग लिख लेते हैं। अब यहाँ पर कहा गया 146 से कम, मतलब कि 43 से कम तो तीन है ही, 146 से कम में भी ये वाले आ जाएंगे। इसका मतलब तीन ये और ये नौ ये कितने हो गए, बारह हो गए। मतलब कि एक प्रकार से संचयी बारंबारता जैसे हम लोग निकाल रहे हैं। तो बारह में छब्बीस जोड़ेंगे तो अड़तीस आ जाएगा, अड़तीस में इकतीस जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, छत्तीस में तीन में नौ जोड़ा बारह आया, बारह में छब्बीस जोड़ेंगे कितना आएगा, अड़तीस आ जाएगा, सॉरी कितना आ जाएगा, अड़तीस आ जाएगा। अड़तीस में इकतीस जोड़ेंगे उनहत्तर आएगा, उनहत्तर में पैंतालीस जोड़ेंगे तो एक सौ चौदह आ जाएगा। एक सौ चौदह में चौंसठ जोड़ेंगे तो एक सौ अठहत्तर आएगा, ठीक है। कितना आएगा? एक सौ अठहत्तर आएगा। एक सौ अठहत्तर में अगर हम लोग अठहत्तर जोड़ेंगे तो दो सौ छप्पन आएगा। दो सौ छप्पन में पचासी जोड़ेंगे तो तीन सौ इकतालीस आ जाएगा, ठीक है। और एक सौ इकतालीस में अगर हम लोग छियानवे जोड़ देते हैं तो कितना आ जाएगा? चार सौ सैंतीस आएगा। चार सौ सैंतीस बहत्तर जोड़ेंगे तो ये होगा पाँच सौ नौ, और पाँच सौ नौ में साठ अगर हम लोग जोड़ देते हैं तो पाँच सौ उनहत्तर आ जाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका एन ही होता है, यानी कैपिटल एन हो जाएगा पाँच सौ उनहत्तर, ठीक है। तो ये तो हो गया कौन सा, से कम प्रकार का। अभी हमें क्या करना है, से अधिक प्रकार का निकालना है, ठीक है। तो उसको भी हम लोग क्या करेंगे, निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए दूसरा हम लोग इसी के बगल में बना लेते हैं से अधिक प्रकार के लिए, ठीक है। तो इसमें भी क्या आएगी, ऊंचाई ही आएगी, ऊंचाइयां सेंटीमीटर में। इसमें भी होगी संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, ठीक है। तो इसमें कहा गया है, देखिए ये तो हो गया से कम वाला, अब से अधिक वाला करना है। तो से अधिक वाला हम लोग क्या करते हैं, निम्नतम सीमा लेते हैं, मतलब 140 से अधिक, 140 या 140 से अधिक, 143 और 146 से अधिक, वो 143 सॉरी 143, 143 से अधिक ऐसे लिखेंगे, यानी कि ये हो जाएगा 140 या उससे अधिक, उससे अधिक, यहाँ पर हो जाएगा अधिक, ठीक है। इसी प्रकार एक सौ तैतालीस, एक सौ तैतालीस या उससे अधिक, एक सौ छियालीस या उससे अधिक, और एक सौ उनचास या उससे अधिक, एक सौ बावन या उससे अधिक, एक सौ पचपन या उससे अधिक। इस तरह हमें क्या करना है, लिखते चले जाना है, ठीक है। और हो जाएगा एक सौ इकसठ या उससे अधिक, एक सौ चौंसठ या उससे अधिक, एक सौ सड़सठ या उससे अधिक, एक सौ सत्तर या उससे अधिक। ठीक है, अब संचयी बारंबारता हम लोग कैसे करते हैं, किससे अधिक वाले में नीचे से जोड़ना शुरू करते हैं। ठीक है, तो चलिए नीचे शुरुआत करेंगे। तो ये हो जाएगा साठ, साठ में अगर हम लोग बहत्तर जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा कितना, एक सौ बत्तीस। ठीक है, उसके बाद एक सौ बत्तीस में हम लोग छियानवे जोड़ेंगे, एक सौ बत्तीस में छियानवे जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठाईस में पचासी जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ तेरह, तीन सौ तेरह में अठहत्तर जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा तीन सौ इक्यानवे, तीन सौ इक्यानवे में चौंसठ जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा चार सौ पचपन, चार सौ पचपन में पैंतालीस जोड़ेंगे तो हो जाएगा पाँच सौ, पाँच सौ में इकतीस जोड़ेंगे तो पाँच सौ इकतीस हो जाएगा, पाँच सौ इकतीस, पाँच सौ इकतीस में छब्बीस जोड़ेंगे तो पाँच सौ सत्तावन आएगा, और पाँच सौ सत्तावन में नौ जोड़ेंगे तो पाँच सौ छाछठ आ जाएगा। अब पाँच सौ छाछठ में तीन जोड़ देना है केवल तो पाँच सौ उनहत्तर आ जाएगा। अब देखिए जो यहाँ पर आ रहा देखिए वही यहाँ पर आ रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब हमारे दोनों के दोनों योग सही हैं। और उसके बाद हमें क्या करना है, बस दोनों प्रकार के हमें वक्र खींच देना है, कम और अधिक प्रकार के। चलिए एक ही में हम, एक ही ग्राफ में हम लोग दोनों प्रकार के क्या करेंगे, तोड़ खींचेंगे। ठीक है, तो ये हो जाता है वाई अक्ष और ये हो जाएगा एक्स अक्ष, एक्स अक्ष। ठीक है, तो हम लोग लिखेंगे कितना, देखिए 140 से शुरुआत है तो 140 से शुरुआत करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा 140। ठीक है, उसके बाद फिर 143, सभी में हमें क्या करना, तीन तीन जोड़ते चले जाना है। 143, फिर 146, एक सौ उनचास, एक सौ इक्यावन, एक सौ चौवन, एक सौ सत्तावन, और उसके बाद कितना है एक सौ सत्तावन में, एक सौ सत्तावन तो वैसे है नहीं। ठीक है, तो कितना आने वाला, कहीं पर मिस्टेक हुआ, हाँ यहाँ पर जिसमें हम तीन जोड़ेंगे तो ये बावन आएगा। ठीक है, कितना आएगा, यहाँ पर आ जाएगा बावन, अब बावन में तीन जोड़ेंगे तो ये पचपन हो जाएगा, पचपन में तीन जोड़ेंगे तो अट्ठावन आएगा, अट्ठावन में हम लोग अगर तीन जोड़ देंगे तो एक सौ इकसठ आएगा, ये देखिए, ठीक है, एक सौ इकसठ, एक सौ इकसठ में तीन जोड़ेंगे तो एक सौ चौंसठ कहाँ तक है, एक सौ तिहत्तर तक है, एक सौ चौंसठ में तीन जोड़ेंगे तो एक सौ सड़सठ आएगा, एक सौ सड़सठ में तीन जोड़ेंगे तो एक सौ सत्तर, इसे थोड़ा हम आगे बढ़ा देते हैं, ठीक है, एक्स अक्ष ये हो जाएगा एक सौ तिहत्तर, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, अब हमें देखना है से कम वाला एक सौ तिहत्तर, एक सौ तैतालीस है और ये वाई अक्ष वाला जो है संचयी बारंबारता वाई अक्ष में लिखी जाती है, और ये जो ऊंचाई जो दिया गया है से कम से अधिक, ये किस में लिखा जाता है, ये एक्स अक्ष में लिखा जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, ये ऊंचाइयां हैं, यहाँ पर लिख देंगे ऊंचाइयां, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कहाँ पर मिलेगा। तो इसमें देखिए अधिकतम कहाँ तक है, पाँच सौ उनहत्तर तक है, ठीक है। तो इसमें हम लोग कितने कितने का गैप करें कि आपके ग्राफ के अनुसार कम से कम 570 तक तो पहुंच ही जाए, ठीक है। तो हम लोग इसमें रखते हैं पचास पचास का, कितने का, पचास पचास का रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो गैप रहेगा पचास, ये हो जाएगा सौ और ये हो जाएगा एक सौ पचास, दो सौ, दो सौ पचास, तीन सौ, ये हो जाएगा तीन सौ, तीन सौ पचास, चार सौ और चार सौ पचास हो जाएगा, चार सौ पचास, तो ये हो जाएगा पाँच सौ और पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचास और सबसे लास्ट में आ जाता है छः सौ, ठीक है। कितना आ जाता है, छः सौ। चलिए पूरा हुआ। अब हम लोग देखेंगे, हाँ पैमाना जरूर लिखना है आपको, ठीक है, पैमाना आपको जरूर लिखना है। हमने इसके पिछले क्लास में हमने बता दिया कि पैमाना कैसे लिखना है, यहाँ पर हम इसलिए नहीं लिखेंगे क्योंकि हमें जगह की थोड़ी सी कमी है, ठीक है। चलिए देखते हैं, एक सौ तैंतालीस और तीन, इधर से एक सौ तैंतालीस मिलेगा, ठीक है, इधर से एक सौ तैंतालीस मिलेगा और इधर से हमें तीन देखना है, तो ये पचास के जस्ट तीन केवल ऊपर हो जाएगा, यानी यहाँ पर, ये मिलेगा, ठीक है। उसके बाद 146 और 12, तो 146 और 12 जस्ट इसके थोड़ा सा ही ऊपर मिलेगा, बिल्कुल हल्का सा ऊपर, क्योंकि 1 से 50 तक बहुत ही छोटे छोटे अंतराल आएंगे, ठीक है। और उसके बाद एक सौ उनचास और 38, तो ये भी इसी के बीच में ही रहेगा, हल्का सा अंतर होगा। और उसके बाद एक सौ पचपन, एक सौ बावन, एक सौ बावन और उनहत्तर, हाँ ये 50 के थोड़ा ऊपर जाएगा, ये लगभग में इतना जाएगा इधर से, ठीक है। उसके बाद फिर हो जाता है 155 और 114, तो 155 इधर से और 114 मतलब 100 के ऊपर हल्का सा यहाँ पर ये आएगा। और उसके बाद हो जाता है 161 और 256, तो अच्छा सॉरी एक सौ अट्ठावन रह जा रहा है, ठीक है। एक सौ अट्ठावन और एक सौ अठहत्तर, एक सौ अट्ठावन ये 50 के ऊपर जाएगा, यानी लगभग में जाएगा यहाँ पर ये। उसके बाद एक सौ एक, एक सौ इकसठ और दो सौ छप्पन, तो इधर से एक सौ से एक सौ इकसठ और इधर से दो सौ छप्पन, यानी कि दो सौ छप्पन ढाई सौ के ऊपर जाएगा ये यहाँ पर, ये देखिए इस जगह पर, ठीक है। उसके बाद एक सौ चौंसठ तीन सौ इकतालीस, एक सौ चौंसठ हो जाएगा इधर से तीन सौ, तीन सौ इकतालीस लगभग यहाँ पर जाएगा इस जगह पर। उसके बाद एक सौ सड़सठ चार सौ सैंतीस, इधर से एक सौ सड़सठ हो जाएगा और इधर से चार सौ इकतीस, कितना चार सौ सैंतीस है, सॉरी चार सौ सैंतीस लाइन लगभग इतने यहाँ पर जाएगा। और उसके बाद एक सौ सत्तर पाँच सौ नौ, इधर से एक सौ सत्तर हो जाएगा, इधर से पाँच सौ हो गया, ये पाँच सौ नौ यानी यहाँ पर आएगा। और उसके बाद एक सौ तिहत्तर पाँच सौ उनहत्तर, ये हो जाएगा एक सौ तिहत्तर और ये हो जाता है पाँच सौ, पाँच सौ उनहत्तर यानी कि साढ़े पाँच सौ के ऊपर, यानी यहाँ पर लगभग इस जगह पर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, बस इसे स्केल की सहायता से इसे आपको मिला देना है सीधी लाइन में, ठीक है। ये हो जाएगा आपका से कम प्रकार का तोरण। अब से अधिक प्रकार का तोरण देखते हैं, तो यहाँ पर मिलेगा 140 और पाँच सौ तो इधर से मिले जाएगा 146 और यहाँ पर आपको मिलेगा सात पाँच सौ पचास के ऊपर, इन लगभग यहाँ कहीं इस जगह पर, ठीक है। एक सौ तैतालीस पाँच सौ छाछठ, एक सौ तैतालीस हो जाएगा, ये पाँच सौ हो गया, ये साढ़े पाँच सौ हो गया, पाँच सौ छाछठ यानी लगभग इसी के जस्ट बिल्कुल नीचे मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। एक सौ छियालीस पाँच सौ सत्तावन, एक सौ छियालीस हो जाएगा पाँच सौ सत्तावन, देखिए पचास के हल्का सा नीचे यानी यहाँ पर। और उसके बाद फिर मिल जाता है कौन सा, एक सौ छियालीस हो चुका, एक सौ उनचास पाँच सौ इकतीस, एक सौ उनचास हो जाएगा, ये पाँच सौ आ रहा है इसके हल्का सा ऊपर यानी यहाँ पर कितना, एक सौ उनचास पाँच सौ इकतीस इसके बिल्कुल सीध में कहाँ पर जाएगा, बिल्कुल सीध में ये जा रहा है, ये यहाँ पर इस जगह पर। उसके बाद आ जाता है एक सौ बावन पाँच सौ, तो ये हो जाता है एक सौ बावन और ये हो जाएगा बिल्कुल एग्जैक्ट पाँच सौ इसके बिल्कुल सीधे में, ठीक है। और उसके बाद आ जाता है एक सौ पचपन चार सौ पचपन, एक सौ पचपन इधर से और चार सौ पचपन, चार सौ पचास हो गया हल्का सा पाँच सौ यानी पचास के ऊपर, ठीक है। उसके बाद कौन सा मिलने वाला है, चार सौ पचपन हो गया, एक सौ अट्ठावन इधर से एक सौ अट्ठावन इधर से तीन सौ इक्यानवे यानी चार सौ के हल्का सा नीचे एक सौ अट्ठावन यहाँ पर जाएगा, यहाँ पर ये होगा, ठीक है। और उसके बाद एक सौ इकसठ तीन सौ तेरह, एक सौ इकसठ ये वाला और तीन सौ तेरह हल्का सा बिल्कुल इसके ऊपर यहाँ पर, एक सौ चौंसठ दो सौ अट्ठाईस, एक सौ चौंसठ हो जाएगा दो सौ पचास यानी ये दो सौ हो गया। कौन सा देख रहे थे, एक सौ चौंसठ, एक सौ चौंसठ ये वाला और दो सौ के हल्का सा ऊपर हो जाएगा यहाँ पर। और उसके बाद एक सौ सड़सठ एक सौ बत्तीस, एक सौ सड़सठ एक सौ बत्तीस यानी सौ के हल्का सा नीचे ऊपर रहेगा, एक सौ पचास के नीचे रहेगा यहाँ पर, ठीक है। एक सौ सत्तर और साठ, तो ये हो गया एक सौ सत्तर पचास के हल्का सा ऊपर। बस आपको स्केल की सहायता से इसे क्या कर देना, मिला देना है, ठीक है। बिल्कुल सीधी स्केल की सहायता से इसको क्या करेंगे, मिला देंगे, ठीक है।
तो ये बन गया आपका से अधिक प्रकार का। और एक बात कही है, माध्यिका का मान ज्ञात कीजिए। हमने हमने आपको पहले ही प्रश्न में बोल दिया था कि ऐसा कोई क्वेश्चन आ जाए कि जिसमें आपसे पूछ ले माध्यिका और उसमें से अधिक से कम दोनों प्रकार के त्वरण मौजूद हों, तो सिंपल से इसमें करना यह है कि हमें जहां पर ये दोनों लाइनें, ये दोनों ग्राफ क्रॉस किए हैं, वहां से इसको क्या कर देना है, मिला देना है। वहां से इसको ऐसे मिलाएंगे ऐसे करके, तो देखिए ये जा रहा है यहाँ पर, यानी 160 और 164 के बीच में, ठीक है। इस बिंदु पर अगर आप इसको ग्राफ में बनाएंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट मिलेगा, ठीक है। और ये लगभग में कितना हो जाएगा, एक सौ तिरसठ दशमलव दो, ये आपकी हो जाएगी माध्यिका। ये क्या हो जाएगी, माध्यिका या माध्यक दोनों बोल सकते हैं, ठीक है। बढ़िया क्वेश्चन था, आप इसे कर लीजिए, आपके सारे के सारे क्वेश्चन साल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो आशा करते हैं कि आपको एक से लगा के चार तक के सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे, ठीक है। और अगर समझ में आ गए हों तो वीडियो को जरूर लाइक कर देने दीजिएगा, ठीक है। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर हमें बताएं कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बच्चों, जय हिंद।